गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। ये वीडियो बहुत खास वीडियो है। ये वीडियो बेसिकली आपकी एक इंट्रो वीडियो है। इंट्रो वीडियो, इस वीडियो को प्लीज स्किप ना करें। इस वीडियो के अंदर आपको मैं बहुत सारी बातें बताने वाला हूं कि जो कोर्स आप करेंगे कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग का, ये कैसे करना है, आखिर मैं कौन हूं, पढ़ाई कैसे करनी है, है ना, समराइज कैसे करना है पूरे कोर्स को। तो ये सारी बातें करूंगा मैं इस वीडियो के अंदर। ज्यादा लंबी वीडियो नहीं है, छोटी वीडियो होगी, आपको इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, बहुत ही काम की वीडियो है। सबसे पहले बात कर लेता हूं मैं अपनी। तो मेरे बारे में तो आप जानते ही हैं, CA Purushottam Aggarwal, 2007 में क्वालिफाई किया था, तो 15 सालों से ऊपर का एक्सपीरियंस हो गया मेरे को। तो ये होगी मेरी बात। अच्छा, इतना स्टूडेंट मुझे प्यार करते हैं, जैसे कि आप जानते होंगे पूरे इंडिया में बहुत सारे सेंटर्स हैं हमारे, और काउंटिंग में अगर स्पेसिफिक होकर कहूँ कहूँ तो 113 सेंटर्स हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया के अंदर। काफी स्टूडेंट्स हर अटेम्प्ट के अंदर हमसे एग्जाम्पशन लेके आते हैं, हमसे पढ़ते हैं, एग्जाम्पशन लेके आते हैं। 60 प्लस मार्क्स COSTING में लाना बहुत आसान है। हमारे बहुत से स्टूडेंट हैं जो 90 प्लस, 95 प्लस, 99 मार्क्स लेके आ चुके हैं। एक स्टूडेंट थे अर्जुन मेहरा, वो रैंक 1 लेकर आए थे, COSTING हमसे की थी। दीक्षा गोयल रैंक 1 लेकर आई थी, COSTING में 99 मार्क्स थे, COSTING हमसे की थी। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो हर अटेम्प्ट के अंदर अच्छे मार्क्स लेके आते हैं, रैंक लेके आते हैं, COSTING में बहुत जबरदस्त नंबर लेके आते हैं। तो ये मैं क्यों बता रहा हूं आपको, अपनी मार्केटिंग करने के लिए नहीं, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि जो कोर्स कंटेंट मैंने उनको दिया था और जो कोर्स कंटेंट मैं आपको दे रहा हूं, ये कोर्स कंटेंट अपने आप में मोर देन सफिशिएंट है। जो बुक्स मैं आपको दे रहा हूं ये अपने आप में मोर देन सफिशिएंट है, और जिस तरीके से मैं कॉन्सेप्ट को ब्रेक करते हुए आपको सिखाऊंगा, सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा, तो ये एक यूनिक स्टाइल है पढ़ाने का। तो आपको जो नोट्स मैंने दिए हैं, जो बुक्स मैंने दिए हैं, आपको सिर्फ उन्हीं को रिवाइज करना है 3 से 4 बार। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि जो बुक्स मैंने आपको दी है, जो कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, उसे पढ़कर, उसे कर कर आप COSTING में 100 में से 100 नंबर लेके आ सकते हो। कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग का ये पेपर बहुत ही स्कोरिंग पेपर है। तो आपने अगर कॉन्सेप्ट को अच्छे से पकड़ लिया, because concept is the king, और जो बुक्स मैंने आपको दिए इन्हें कम से कम 2 से 3 बार आपने रिवाइज कर डाला, तो मैं आपको गारंटी से बोलता हूं आपकी एग्जाम्पशन तो आनी ही आनी है। हालांकि मैं भी तरीका बताऊंगा कैसे रैंक 1 लेकर आएंगे आप, कैसे आप COSTING में 100 में से 100 नंबर लेकर आएंगे, कैसे आप COSTING में 99 नंबर लेकर आएंगे 100 में से। तो ये बात होगी छोटी सी मेरी। अगली बात, जो क्लासेस आपको मिलने जा रही है, ये क्लासेस नवंबर 24 के अटेम्प्ट के लिए वैलिड है, नवंबर 24 के अटेम्प्ट के लिए वैलिड है। और सब्जेक्ट का नाम है CA INTER का है ये, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। यहां मैं बात कर रहा हूं कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग वाले सब्जेक्ट की।
तो आपको जो मटेरियल मैं दे रहा हूं, अगला पॉइंट है वो फुल्ली अपडेटेड है, as per recent syllabus, fully updated. और इसके अलावा आपको कोई और बुक्स, मटेरियल, कोई कोई भी नोट्स आपको नहीं रेफर करने हैं। कई बार बच्चे का मेरे पास डाउट आता है, सर कि आपकी बुक्स को मैंने तीन से चार बार कर लिया है, बट मैं मुझे, मुझे क्या कुछ और करने का चाहिए, मुझे कुछ और करना चाहिए? तो इसका आंसर वैसे तो नो है, बट कई बार बच्चे बहुत मुझे एम्फेसिस करते हैं कि सर कुछ और करने का मन कर रहा है, मेरे पास टाइम बहुत बच गया है, मुझे एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी है। तो मैं यही बोलता हूँ कि अच्छा बहुत ही मन कर रहा है तो आरटीपी, एमटीपी और पिछले जो क्वेश्चन पेपर एग्जाम में आए हैं उन्हें कर लो बस। बच्चा पूछता है कितने करूं, तो देखो ये आपकी मर्जी है, मैं कहता हूं पांच पांच पेपर कर लो, पांच आरटीपी, पांच एमटीपी और पांच क्वेश्चन पेपर बहुत है। अगर पांच पांच ना कर पाओ तीन तीन कर लेना तो भी बहुत है। कुल मिलाकर आपको प्रैक्टिस तो करनी है, आपको चेक करना है आपकी स्पीड कितनी है। तो क्वेश्चन पेपर करो ना, घर पे बैठ जाओ, पूरा सिलेबस करने के बाद, बुक्स को दो तीन बार रिवाइज करने के बाद टाइमर ऑन करो, क्वेश्चन पेपर का प्रिंट आउट लेके बैठो, गेट को बंद करो और तीन घंटे सॉल्व करो एज ए स्टूडेंट। ये मान लो कि आप एग्जाम हॉल के अंदर हो और ये क्वेश्चन पेपर आगे एग्जाम में आ गया है तो आप सॉल्व कर रहे हो। खुद सॉल्व कर लेने के बाद अब आपको इसे खुद ही चेक करना है। देखा, खुद ही सॉल्व किया और खुद ही चेक करोगे आप। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं खुद चेक करो, किसी और से क्यों ना चेक कराओ? तो देखो खुद चेक करने का बेनिफिट क्या है, जब खुद चेक करोगे ना आप तो आपको पता पड़ेगा चेकर का माइंडसेट, कि जब चेकर पेपर को चेक करता है तो मन में क्या रखता है। तो आपको मन में रखना है कि इसके नंबर कहां काटूं, क्या रखना है आपको मन में कि इसके नंबर मैं कहां पर काट लूं। तो जब आप अपने ही किए हुए क्वेश्चन पेपर को खुद से चेक करोगे और खुद से नंबर दोगे और माइंडसेट होगा इसके नंबर कहां पे काट लूं, तो आपको पता पड़ जाएगा कि चेकर का माइंडसेट क्या होता है। वो चाहता है आपके नंबर काटना, तो आपको धीरे धीरे पता पड़ जाएगा कि मैं कौन सी गलती ना करूं ताकि चेकर मेरे नंबर ना काट पाए। तो ये काम है सेल्फ प्रैक्टिस का। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट है सीक्वेंस ऑफ क्लास, कि सर किस सीक्वेंस के अंदर मैं पढ़ूं। तो ध्यान देना, आपको मिल रहा है daily download link, daily download link, यानी आपको मंडे टू फ्राइडे रोज एक लेक्चर मिलेगा, उसका लिंक मिलेगा आपको, लिंक को डाउनलोड करो और पढ़ाई करो। पढ़ाई किस सीक्वेंस में करनी है, जिस सीक्वेंस में आपको लेक्चर मिल रहा है उस सीक्वेंस के अंदर। ध्यान देना, आपको एक लिंक मिला होगा गूगल ड्राइव का, उसमें अलग अलग फोल्डर बनते जाएंगे और ये फोल्डर होंगे आपके चैप्टर। तो जैसे मान लो कोई चैप्टर मैंने यहाँ पे डाला, उसके अंदर जो भी लेक्चर्स हैं वन टू थ्री फोर फाइव, आपको डेली बेसिस पे एक लेक्चर मिलेगा। तो जैसे मान लो एक चैप्टर है आज, उसका मिल गया आपको पहला लेक्चर, तो आपने आज कर लिया पहला लेक्चर। नेक्स्ट टाइम करोगे दूसरा लेक्चर, फिर करोगे तीसरा, फिर करोगे चौथा। तो उस चैप्टर में जितने भी लेक्चर आपको मिले हैं वो सीक्वेंस में करोगे, डेली बेसिस पर आपको जो डेली डाउनलोड लिंक मिलेगा उसके बेस पर करोगे आप। और आपको फॉलो करना है, अब देखो आपको फॉलो करना है डेली मिले हुए लिंक को। बट ऐसा हो सकता है, मैं ऐसा मान रहा हूं कि कई बार बच्चे से क्या होगा, डेली पढ़ नहीं पाएगा वो। जैसे मान लो कि आपने पहले वाले चैप्टर में मान लो आपको चार लेक्चर थे, चारों को लिंक मिल गए, आपने चार पढ़ लिए, बट सेकंड चैप्टर पढ़ नहीं पाए आप, मान लो तबीयत खराब हो गई, कहीं चले गए, और फिर क्या मैं पहुंच गया उससे अगले चैप्टर पे, तो कोई टेंशन नहीं। आपको ना सीक्वेंस ही फॉलो करनी है, आपको फॉलो करनी है फोल्डर की सीक्वेंस, यानी कि मेरी सीक्वेंस। ऐसा कब होगा, जब आप क्लासेस को स्किप कर देंगे तो ऐसी गड़बड़ होगी। एक बार फिर से मैं करता हूं उसको एक्सप्लेन। जैसे मान लो मैंने बनाया पहला फोल्डर, एक चैप्टर का नाम रख दिया एक्स वाई जेड, ठीक है। इसके मान लो चार लेक्चर है, lecture one, lecture two, lecture three, lecture four. मैंने लेक्चर वन रिकॉर्ड किया, आपको लिंक दे दिया, आपने देख लिया, बात खत्म। फिर लेक्चर टू रिकॉर्ड किया, आपको मैंने लिंक दे दिया, आपने लिंक देख लिया, क्लासेस को वॉच कर लिया, बात खत्म। लेक्चर थ्री दिया मैंने आपको, आपको लेक्चर थ्री मिल गया, आपने क्लासेस को डाउनलोड किया, क्लासेस को वॉच कर दिया। मैंने लेक्चर फोर दिया आपको, आपने डाउनलोड कर लिया बट पढ़ नहीं पाए, कोई भी रीजन हो सकता है पढ़ नहीं पाए, कोई बात नहीं। अब आप तो पढ़ नहीं पाए बट मैं थोड़ी रुकने वाला हूं। मान लो मैं आगे चला गया अगले चैप्टर पे, मैं आ गया, चैप्टर का नाम है पी क्यू आर। अब जरा ध्यान देना, अब यहां पर भी लेक्चर वन, टू, थ्री और फोर दूंगा। तो जब पांचवें दिन आप पढ़ने बैठे तो मैं मैं दे रहा हूं लेक्चर वन, मैं आपको ये दूंगा लेक्चर वन, लेकिन आपको कौन सा पढ़ना है, आपको पढ़ना है लेक्चर फोर, ये पढ़ना है आपको, समझ गए। तो अगर आप बीच में क्लासेस स्किप कर देते हो तो आपने उसी सीक्वेंस को फॉलो करना है जिस सीक्वेंस के अंदर मैंने क्लासेस दिए हैं आपको। और आपकी इस सहूलियत के लिए मैं चैप्टर्स को भी सीक्वेंस पे डालता जाऊंगा, लिख दूंगा ये है फर्स्ट चैप्टर, लिख दूंगा ये है सेकंड चैप्टर, समझ गए। तो सीक्वेंस को प्रॉपरली फॉलो करना है आपने, ठीक है ना। अच्छा, आपको जो बुक्स मिली है मे भी उसमें चैप्टर का सीक्वेंस कुछ और हो, तो आपको बुक्स में दिए सीक्वेंस को फॉलो नहीं करना है, आपको लेक्चर्स वाले सीक्वेंस को फॉलो करना है, समझ गए बात। तो ये था मेरा चौथा और अहम पॉइंट, सीक्वेंस किस सीक्वेंस में पढ़ूं। अगला पॉइंट है डाउट का रिप्लाई। आपके मन में आ रहा होगा सर क्लासेस तो मैंने आपसे कर ली है, डाउट का रिप्लाई कैसे मिलेगा मेरे को? सबसे पहली बात तो डाउट आपके मन में आने वाला है ही नहीं, इसके चांसेस 95% से ज्यादा है। ऐसा क्यों? मुझे पढ़ाते हुए काफी टाइम हो गया है और मुझे पता है कि किस क्वेश्चन के अंदर बच्चे को क्या डाउट आ सकता है, और मैं एनालिसिस भी कर लेता हूं पहले से कि क्या डाउट बच्चे के मन में आ सकता है। तो उन सब बातों को ध्यान में रखते हुए जब क्वेश्चन को पढ़ाता हूं तो ऑलरेडी उन डाउट्स का रिप्लाई मैं कर देता हूं। तो 95% चांस तो यह है कि आपको डाउट आएंगे नहीं। फिर भी अगर आपको डाउट आ गया तो नंबर लिखो, ये नंबर लिख लो, इस नंबर पर आपको डाउट व्हाट्सएप करना है। क्या करना है? व्हाट्सएप। अच्छा, व्हाट्सएप करना है डाउट पर, ऐसा कोई फॉर्मेट है एक, उस फॉर्मेट में ही करना। सबसे पहले क्या लिखना है आपको, सब्जेक्ट का नाम, यानी आपको बताना होगा कि सर मैं CA INTER का स्टूडेंट हूं और सब्जेक्ट जो मैंने आपका लिया है वो है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ताकि मुझे पता पड़े कि किस सब्जेक्ट से डाउट पूछ रहे हो आप। दूसरी बात आपको लिखनी है चैप्टर का नाम, कि चैप्टर का नाम सर ये है। तीसरी बात आपको लिखनी है चैप्टर का नंबर, चौथा चैप्टर है, पांचवा चैप्टर लिखना है आपको। उसके बाद लिखना है आपको क्वेश्चन का नंबर, क्वेश्चन का नंबर, क्वेश्चन नंबर टू है, सिक्स है, एट है। फिर क्वेश्चन की पिक भी भेज देना आप मुझे, व्हाट्सएप कर देना क्वेश्चन की पिक, ठीक है। इसके बाद आपको लिखना है सीरियल की, कि आपको जो सीरियल की अलॉट की गई है वो कौन सी है, वो भी यहाँ पे हर बार लिखनी है आपको, हर बार, क्योंकि डाउट का रिप्लाई सिर्फ और सिर्फ रजिस्टर्ड स्टूडेंट को ही किया जाता है, ठीक है। और ये सब कर लेने के बाद आखिरी में लिखना है आपको आपका डाउट, राइट योर डाउट, समझ गए। डाउट लिख दो, अगर डाउट लिख पाना पॉसिबल ना हो तो डाउट का वॉइस रिकॉर्ड, वॉइस नोट बना के आप मेरे को भेज दो। तो पहले सब्जेक्ट का नाम, चैप्टर का नाम, chapter number, question number, serial key, ये पांचों नंबर, ये पांचों आइटम लिख लेने के बाद क्वेश्चन का पिक और अपना डाउट या तो लिख दो या ऑडियो वॉइस नोट बना के भेज दो। तो डाउट का रिप्लाई मैं कर दूंगा। वैसे मैं ट्राई करता हूं कि डाउट का रिप्लाई विद इन 24 आवर्स कर दूं, बट कभी कभी ऐसा होता है काम में उलझने की वजह से या कहीं बिजी हूं मैं, तो रिप्लाई होने में कई बार लेट हो जाता है। बट टेंशन ना लेना, अगर आपके डाउट का रिप्लाई 24 घंटे में नहीं आया है तो उसके नीचे दोबारा से हेलो या कुछ लिख दो। अगर आपका व्हाट्सएप नीचे चला गया हो ना, फिर उसे फिर से हेलो कर दो और फिक्र मत करो। ये डाउट को प्रॉपरली मैनेज करता है मनीष, एक बंदा है हमारा, उनका नाम मनीष है, वो डाउट नंबर को प्रॉपरली हैंडल करते हैं, किस बच्चे का कौन सा डाउट आया है, किस चैप्टर से रिलेटेड है, इस बात को प्रॉपरली वो मैनेज करते हैं ताकि सबके डाउट का रिप्लाई हो जाए, किसी का भी डाउट ना छूटे। तो आप फिक्र मत करना, फिर भी उनसे अगर छूट गया है तो आप एक हेलो कर दो दोबारा से उसी व्हाट्सएप पर, तो आपका डाउट उठ के ऊपर आ जाएगा। तो ये बात थी आपकी डाउट की। ये था पॉइंट नंबर पांच। पॉइंट नंबर पांच के बाद है पॉइंट नंबर छह। अगला पॉइंट है अमेंडमेंट्स। अब देखो, पहली बात तो आपको मिल रही है एज पर लेटेस्ट सिलेबस, आपका जो रिसेंट सिलेबस आया है उसके बेस पे क्लासेस मिल रही है आपको, तो अभी तो कोई अमेंडमेंट नहीं है, बट ऐसा हो सकता है कि आपके एग्जाम देने तक बीच में कोई अमेंडमेंट आ जाए, पॉसिबिलिटी तो है, कोई अमेंडमेंट आ जाए, किसी क्वेश्चन का आंसर चेंज कर दे आईसीएआई, कोई नया कॉन्सेप्ट ऐड कर दे, कोई नया कॉन्सेप्ट माइनस कर दे, कोई नया चैप्टर ऐड कर दे, कोई नया चैप्टर माइनस कर दे, तो ये सारे के सारे अमेंडमेंट आ तो सकते हैं। तो क्लासेस कर लेने के बाद अभी जो क्लासेस मिल रही है आपको बिल्कुल अपडेटेड मिलेंगी, एज पर रिसेंट सिलेबस मिलेगी, तो अभी तो फिलहाल कोई अमेंडमेंट नहीं है, बट इन फ्यूचर कभी अमेंडमेंट आ गया तो कैसे पता पड़ेगा आपको, तो ध्यान देना। इसके लिए आप ज्वाइन कर लो हमारा Telegram चैनल, और उसका एड्रेस ये है H T T P Purushottam sir cost, ये है पुरुषोत्तम सर कॉस्ट, ये है आपका Telegram का लिंक, इसको ज्वाइन कर लो आप। कभी कोई अमेंडमेंट आया तो मैं वीडियो प्लस मटेरियल यहाँ पर अपलोड कर दूंगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर लेना, कोई एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी आपको। अच्छा, Telegram आप वीकली चेक करते रहो, ये कोर्स खत्म हो जाने के बाद वीकली चेक करते रहना। अगर वीकली चेक कर पाना पॉसिबल नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। कभी भी आपको अमेंडमेंट के ऊपर डाउट हो तो जो डाउट नंबर है उस पर बना के भेज दो वॉइस नोट कि सर मैंने क्लासेस ली थी, मैंने इस मंथ में क्लासेस ली थी, तो क्या उसके बाद कोई अमेंडमेंट या कोई चेंजेस आए हैं? तो अगर आए होंगे तो आपको व्हाट्सएप कर देंगे, और अगर नहीं आए होंगे तो आपको बता देंगे कि भाई कोई अमेंडमेंट नहीं आए हैं। तो ये बात हो गई अमेंडमेंट की। अच्छा, यहाँ पर ना एक बात रह गई है सीक्वेंस ऑफ क्लास के अंदर, डेली डाउनलोड लिंक। एक चैप्टर है आपका एमसीक्यू। देखो न्यू सिलेबस के अंदर आपके एमसीक्यू आ गए हैं, तो एमसीक्यू का ना एक अलग से चैप्टर बना के मैं दूंगा आपको, अलग से लेक्चर मिलेंगे उसके, चैप्टर प्लस उसकी लेक्चर्स अलग से मिलेंगे आपको, ध्यान देना। एमसीक्यू बेसिकली क्या है, हर चैप्टर कर लेने के बाद उसके ऊपर क्वेश्चन पूछेगा आईसीएआई एमसीक्यू फॉर्म में, चार ऑप्शन, तीन गलत एक सही। तो एमसीक्यू अपने आप में कुछ यूनिक आइटम नहीं है, यानी चैप्टर तो आपको पढ़ना ही है, बस उस चैप्टर के बेस पर आपको एमसीक्यू पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, है ना। तो एमसीक्यू का एक अलग चैप्टर होगा और सबसे एंड में आएगा ये चैप्टर। उसका रीजन ये है, एमसीक्यू मतलब है आपके सभी चैप्टर के सभी कॉन्सेप्ट के बेस पर क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो चैप्टर वाइज एमसीक्यू करने का बेनिफिट नहीं है, मैं सारे चैप्टर करवाने के बाद फिर सबके एमसीक्यूज एक साथ करवाऊंगा, तो इसके लिए आप वेट करना कि एमसीक्यू वाला चैप्टर आपका आखिरी में आएगा। अच्छा जी, तो अमेंडमेंट की बात हो गई। अमेंडमेंट के बाद सबसे मेन बात है सक्सेस फॉर्मूला, कि सर COSTING में 100 में से 100 नंबर लाने का फॉर्मूला क्या है। तो देखो COSTING में 100 में से 100 नंबर लाने का सिंपल फॉर्मूला है, और वो फॉर्मूला है जो बुक्स मैंने आपको दी है उनको कम से कम 3 से 4 बार रिवाइज कर दो, 3 से 4 बार रिवाइज कर दो जो बुक्स मैंने आपको दी है। प्लस अगर हो सके टाइम बचता हो तो प्रीवियस 5 क्वेश्चन पेपर घर बैठ के सॉल्व कर लें और आंसर को टैली कर लें। बस ये दो काम आप कर लो, मैं गारंटी देता हूं कि COSTING वाले पेपर में आप अच्छे नंबर लेकर आओगे। एग्जाम्पशन तो लेकर आना तय है आपका। अच्छा, एक टेक्निक जो क्लासेस में भी आपको बताऊंगा मैं और यहां पर भी आपको बता देता हूं, उसका नाम है एबीसी टेक्निक। आपने करना क्या है, अपने पूरे सब्जेक्ट के जितने भी चैप्टर्स हैं और चैप्टर में जितने भी क्वेश्चंस हैं, कॉन्सेप्ट है, आपने सभी क्वेश्चंस को ना कैटेगरी एबीसी में तोड़ते जाना है। ये टेक्निक बता रहा हूं मैं समराइज करने की कि कैसे रिवाइज करूं 3 से 4 बार। तो ध्यान दो, जो क्वेश्चन आपको बहुत डिफिकल्ट लगे उसे कैटेगरी ए बोल दो, जो आपको बहुत ईजी लगे कैटेगरी सी बोल दो, और जो आपका इन बिटवीन हो कैटेगरी बी बोल दो। समझ गए? तो इससे होगा क्या, मान लो चैप्टर के अंदर मान लो 40 क्वेश्चन है, आपने कैटेगरी ए बी सी बोलते हुए चले गए, मतलब पहले क्वेश्चन सॉल्व किया, फिर सोचा मेरे लिए मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत ईजी है। अगर बहुत मुश्किल है कैटेगरी ए, बहुत ईजी है कैटेगरी सी, कुछ मुश्किल था कैटेगरी बी। तो इससे पता पड़ जाएगा 40 क्वेश्चन है, तो आपने आइडेंटिफाई करना कौन सी कैटेगरी ए है, बी है, सी है। मान लो आपके आगे 15 क्वेश्चन कैटेगरी ए वाले या 20 क्वेश्चन कैटेगरी ए वाले आ गए, तो जब भी आप रिवाइज करोगे ना कैटेगरी ए वाले क्वेश्चन के आंसर को सॉल्व करोगे, कॉपी पेन लेकर सॉल्व करोगे आप। अच्छा, बी वाले के आंसर को वेरीफाई करोगे और सी वाले के आंसर को वेरीफाई करोगे अगर टाइम बचता है तो। अगर टाइम नहीं बचता कैटेगरी सी वाले क्वेश्चंस को आप छोड़ सकते हो, रिवाइज मत करो। अगर कॉन्सेप्ट आपको रिवाइज रिवीजन है, कैटेगरी ए कर लिया, कैटेगरी बी कर लिया, गारंटी है कैटेगरी सी करना ही नहीं पड़ेगा आपको। तो धीरे धीरे होगा क्या ना, आपका कोर्स समराइज हो जाएगा। जो आज कैटेगरी ए है, हो सकता है एक महीने बाद कैटेगरी बी में आ जाए, फिर एक महीने बाद कैटेगरी सी में आ जाए। तो धीरे धीरे क्या होता है, कोर्स आपका समराइज हो जाता है। जो इतना वास्ट कोर्स है वो आपका समराइज हो जाएगा और उसकी मदद से आप तीन से चार बार क्या कर लोगे, रिवीजन कर लोगे। तो बस ये है सक्सेस का formula, practice practice practice. Apply करो एबीसी टेक्निक, चैप्टर्स को कंसाइज करो, फिर रिवाइज करो, concept category A, category B, time बचा तो कैटेगरी सी। धीरे धीरे कैटेगरी ए और बी वाले कैटेगरी बी और सी में शिफ्ट होंगे, टाइम कम होगा। एग्जाम टाइम तक आते आते ऐसा हो जाएगा कि आप अपने सभी क्वेश्चंस को, सभी कॉन्सेप्ट को मैक्सिमम छह से आठ घंटे में रिवाइज कर लोगे आराम से, बिल्कुल मजे वाले तरीके से आप रिवाइज कर लोगे। ये बात थी सातवीं। और सबसे आखिरी बात, र्यूमर से बचें, अफवाहों से बचें। ध्यान देना, मार्केट में कई तरीके की अफवाहें आपको सुनने को मिलती रहेंगी और मिलती रही हैं। कोई दोस्त आपको आके बोलेगा COSTING में ये चेंज आ गया है, COSTING में वो चेंज आ गया है, ये फलाना हो गया, ढिमकाना हो गया, कुछ ही बोलता रहेगा आपको। जब तक मुझसे कंफर्म ना कर लो व्हाट्सएप पर, तब तक परेशान मत होना, ठीक है ना। तो ये बातें हैं, ये आपका इंट्रो वीडियो था, आपको एक ओवरऑल आइडिया मिल गया होगा कैसे चलना है। डेली लिंक मिलेगा, डाउनलोड करो, वॉच करो चैप्टर वाइज। बीच में छूट जाए तो टेंशन ना लो, आपको करना है चैप्टर वाइज, बीच में से कोई चैप्टर मत करना, ठीक है ना। ये बात समझाई थी मैंने आपको अभी। पहले चैप्टर के लिंक दूंगा, एक, एक क्लास रिकॉर्ड हो गई, पहला लिंक दे दिया, दूसरी रिकॉर्ड हो गई, दूसरा लिंक दे दिया, तीसरी रिकॉर्ड हो गई, तीसरा लिंक दे दिया, चौथी रिकॉर्ड, चौथा लिंक हो गया, दे दिया। अगर आप डेली बेसिस पर लेक्चर देखते रहते हो बहुत बढ़िया बात है, बट कभी अगर आपसे छूट जाए तो आप नेक्स्ट चैप्टर पे जाने से पहले उस चैप्टर को कंप्लीट करो, ये मैं कहना चाहता हूं, सीक्वेंस को मत तोड़ो। तो ये था आपका इंट्रो वीडियो, उम्मीद करता हूं कि आपको एक प्रॉपर गाइडेंस मिल गई होगी। अब आप अपनी पढ़ाई चालू कर सकते हैं। Thank you and best of luck. और एग्जाम में COSTING में सौ में से सौ नंबर लेके आने हैं आपको, और ये ला पाना पॉसिबल है। Thank you.